नमस्कार दोस्तों, मेरे इस YouTube चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम टॉप 1000 क्वेश्चन की एक सीरीज चालू करेंगे, जिसमें प्रतिदिन आपको 10 प्रश्न मिलेंगे। ये सभी प्रश्न आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं में समान रूप से उपयोगी रहेंगी। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? ऑप्शन ए है 1935 ईस्वी में, बी 1942 ईस्वी में, सी 1901 ईस्वी में, डी 1921 ईस्वी में। इसका आंसर हो जाएगा डी 1921 ईस्वी में। सन 1921 ईस्वी में हड़प्पा सभ्यता की खोज की गई थी। सन 1921 में भारत भारतीय पुरातत्व विभाग के तत्कालीन अध्यक्ष सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में पुरातत्वविद दयाराम साहनी ने हड़प्पा का उत्खनन किया था। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? ऑप्शन ए है Simon commission, B Cripps mission, C Mountbatten योजना, डी कैबिनेट मिशन योजना। इसका आंसर है डी कैबिनेट मिशन योजना। भारतीय संविधान सभा जो है कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर ही गठित की गई थी। कैबिनेट मिशन योजना जो है 24 मार्च 1946 को भारत पहुंचा था। इसमें तीन सदस्य थे। इसके तीन सदस्य कौन कौन थे? Lord Pethick Lawrence, sir sir Stafford Cripps और ए वी अलेक्जेंडर। इसके बाद है तीसरा क्वेश्चन, भारत किस देश को लौह अयस्क का सर्वाधिक निर्यात करता है? ऑप्शन ए है Japan, B Germany, C UK, D USA. इसका आंसर है ए जापान। भारत जो है जापान को सर्वाधिक मात्रा में लौह अयस्क का निर्यात करता है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है, सौर मंडल में कितने ग्रह हैं? ए है आठ, बी नौ, सी दस, डी ग्यारह। इसका आंसर है ए आठ। सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं। इसके नाम है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। पहले जो है प्लूटो को भी ग्रह माना जाता था, परंतु आकार में बहुत छोटे होने के कारण और काफ़ी दूरी में स्थित होने के कारण इस इसे ग्रह की श्रेणी में नहीं रखा गया है। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी है। इसके ऑप्शन है A Krishna, B Kaveri, C Godavari, D Brahmaputra. इसका आंसर है डी ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र नदी जो है असम में माजुली द्वीप का निर्माण करती हैं। छठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा था? इसके ऑप्शन है A Malik Mohammad Jaisi, B Raskhan, C Amir Khusro, D इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी अमीर खुसरो। अमीर खुसरो को हिंदुस्तान का तोता या तूतिए हिंद कहा जाता है।
इसके बाद सातवां क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक है। ऑप्शन है इसके A joule, B newton, C watt, D dyne. इसके आंसर हो जाएगा ए जूल। जूल जो है कार्य का मात्रक है। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इसके ऑप्शन है ए पाँच मार्च को, बी आठ मार्च को, सी दस मार्च को, डी बारह मार्च को। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है आठ मार्च को मनाया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा बी आठ मार्च को। इसके बाद आगे चलते हैं, नौवां क्वेश्चन, दिगंबर का सही संधि विच्छेद होगा। ए दी धन गंबर, बी दिग धन अंबर, सी दिग धन अंबर, डी दिगम धन बर। इसका आंसर है सी दिग धन अंबर। इसके बाद आगे चलते हैं, अर्थशास्त्र किस विषय में लिखी गई पुस्तक है? ए अर्थव्यवस्था, बी राजनीति, सी साहित्य, डी इतिहास। तो अर्थशास्त्र जो है राजनीति पर लिखी गई पुस्तक है। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।